हेलो दूस्तो आज हम एक बिल्कुल नया और इंपोर्टन्ट टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है इंटेग्रन सॉल्यूशन्स या फिर उसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं इसमें इसमें क्या फर्क हो गया है तो देखो फर्क क्या होगा कि जैसे मैं बोलू कि हमारे पास 25 आइदेंटिकल आब्जेक्स है आइदेंटिकल आब्जेक्स और हमारे पास कितने चलो चार ग्रुप मानते हैं चार डिस्टिंग ग्रुप ग्रुपश को तो हमने जो नीकाला था उसमें हर एक ग्रुप में कितने देजर को डेर रखा था जैसे कि मैं बोलों कोई से भी एक ग्रुप में पांच आएगे कोई सब इनुसरे गुरूप के शह जाएगे कोंई सब त Erfahrate उब कि दस जाएगे और कोई सभी चौथे ग्रूप में चार जाएगे यह ऐसा गीवन था तब हम नंबर वेज निकालते थे याद करो यह भी फॉर फैक्टोरियल क्योंकि लेंद सारे अलग अलग है लेकिन इस बार हमें गीवन ही नहीं कुछ भी कोई भी कॉम्बिनेशन लेंद क अलग हम ले सकते हैंग इधर पाँच छे साथ साथ यह वाला कॉंबिनेशन भी ले सकते हैं इसारे बहुतfikने जितने तो कोई छोटा तरीका होगा जिससे हम इसके नंबर ओफ वेस निकाल सकें तो क्या होगा वो देखो अब ध्यान से देखना मान लेते हैं कि हमारे पास हाँ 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 थर्टी डिस्टिंक्ट ने सॉरी आइडेंटिकल ओब्जेक्स हुए और हमें तीन डिस्टिंक्ट ग्रॉप्स जिसका नाम दे रखा है x1, x2, x3 में डिवाइड करना है तो बताओ नंबर ओफ वेस कितने होगे इस तरह कि x i each x x is greater than equal to zero और each x integer होगा यह तो obvious वाली बात है हां कुछ सवाल में इधर one भी हो सकते हैं लेकिन वह हम बाद में देखेंगे अभी नहीं देखेंगे अभी हम zero की बात करेंगे तो अब number of ways निकाल ले तो देखो हम x1 में जो number of elements जाएगे उसको हम t1 मान लेते हैं x2 में जो number of elements जाएगे उसकी size हम t2 मान लेते हैं और इसकी हम size मान लेते x3 में t3 तो फिर t1 प्लस t2 प्लस t3 बराबर 30 और खास बात t1, t2, t3 variable हैं तो अब देखो मान लेते हैं हमारे यह 30 identical objects हैं 30 है तो अब हमें 3 groups में divide करना है देखो यह तक बनाते हैं बाद में आगे नहीं आगे मान लेते हैं आगे होगे सारे नहीं बना रहे हैं तो अब हमें number of ways निकालने हैं तो हमारा algorithm क्या रहेगा वो ध्यान से देखो बहुत ध्यान से देखना अब हम क्या करेंगे इनके बीच में partitions डालेंगे तीन ग्रूप है तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे टोटल जो तीस objects है उसको हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे और हर एक part हम कोई से भी एक group को assign कर देगे यानि कोई से भी एक group में डाल देगे तो क्या उससे जो number of ways हैगे क्या वही हमारा answer होगा हाँ बिल्कुल वही हमारा answer होगा तो देखो हमने डो partition कहीं भी डाल सकते हैं हमने मान लेते हिदर डाले हैं अब देखो partition टो identical ही होगे क्यों identical होगे सुनो देखो यह मान लेते distinct है तो यह partition यह partition भी है अब मैं इसको थोड़ा ऐसा कर दूँ जैसा कुछ मैं अब partition भी इदर डालू partition इदर डालू क्या यह दोनों में कोई fark दिख रहा है क्या number of waste यानि कि जो x1 इसको यह मान लेते हैं यह वाला part t1 में जाएगा यह वाला part t2 में जाएगा और यह बाकी के सारा part t3 में जाएगा और इसमें भी हम ऐसा ही मानेंगे यह वाला part t1 में यह वाला part t2 में यह वाला part t3 में क्या t1, t2, t3 के distribution में कोई अंतर आया नहीं आया लेकिन जब हमने partition distinct कर दी तो इस यह बता रहा है कि अंतर आयगा लेकिन असल में अंतर आ नहीं रहा है यानिकि उसका मतलब क्या हुआ कि partition को identical होना पड़ेगा तो अब देखो तो फिर partition को identical partition को भी हम arrange कर सकते है partition को हम arrange करेईगे ही करेंगे क्यों करेंगे क्यों करेंगे क्योंकि हम partition को देखो यह गेगा तो यह अलग यानि कि जितने पॉसिबल होगे उतने पॉसिबल नंबर ओफ वेज होगे हमारे तो हां उतने नंबर ओवेज होगे तो बस अब हमें एरेंज करना है देखो हमें क्या करना है थट्टी आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स एंड थ्री नहीं सॉरी टू आइडेंटिकल पार्टिशन्स को एक साथ एक रो में एरेंज करना है समय मैं हमने क्या किया कहां से हम कहां चले गए हमें एरेंज करना है इनको तो अब यह आपने जब पर्मुटेशन अफ अलाइक उब्जेक्स पहले पढ़ा होगा तो उसमें इसके नंबर ओफ वेस निकालना सिखाया होगा तो अब हम टोटल उब्जेक्स किसमें कितने हैं इसमें थर्टी टू थर्टी टू फैक्टोरियल अब तीस आइडेंटिकल उब्जेक्स हैं तो वाई थर्टी फैक्टोरियल यहानि कि थर्टी टू सीटू क्या यह हमारा आंसर हुआ हुआ जी हा यहनि कि टी वन ये पहले गरूप के देखो ये टी टू और बाकि सारे जो हैं यह सारे T3 में जाएगे तीसरे ग्रूप में तो यह इस तरह से हमने number of ways निकाल लिया बहुत अनोखा तरीका है हम जनरल केस की बात करेंगे देखो जब हमारे पास and identical objects हो और हमें our distinct groups में arrange करना हो such that groups empty भी हो सकते हैं यारिके 0 या फिर 0 से ज़्याद elements होगे objects होगे हारे group में तो फिर number of ways निकालो तो अब इसमें भी यही कहानी करने वाले हम देखो अब मान लेते हैं जो हर एक are distinct groups है सबसे पहला वाला group x1 है दूसरा वाला group x2 है तीसा वाला group x3 है up to up to xr है आखरी वाला group अब मान लेते हैं x1 में t1 objects आएगे x2 में t2 objects आएगे इसमें कौन से objects आएगे उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगे कि objects identical है यह तो आपको समझ में आ गया होगा और x3 में t3 जाएगे और so up to xr में tr number of objects जाएगे तो ठीक है तो हमें क्या करना है हमें जो टोटल अब्जेक्स है उसको में रोमेरेंज करके उसके partitions डालके हमें आर पार्ट में आर अलग अलग पार्ट में हमको उसको distribute करना है और हर एक part को हम एक group में डाल assign कर देंगे तो क्या उससे हम number of ways निकाल सकते है बिलकुल तब हमें partition कितने चाहिए होगे यह बड़ा सवाल है क्या हमें r partitions चाहिए होगे ची नहीं हमें r minus 1 चाहिए होगे क्यों कि देखो इसमें हमने इसके पहले वाले सवाल में डो पार्टिशन से हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था तो इस बार भी हमें कितने partition चाहिए r minus 1 जितने groups उसके उससे एक कम partition चाहिए निके हमको r minus 1 identical partitions और कितने objects है एन identical objects ठीक है अब त्यान से देखने वाली बात यह है कि हम एक बार इसको दिखा देते हैं है और यह रहे पार्टिशन को हाँ खास बात partition इधर भी होगा अगर इधर होगा तो यह जो इसके पहले है मनलब इसके जो लेफ्ट वाला पार्टिशन भी ऐसे चलते रहे हैं तो अब बताना है कि नंबर ओवेस क्या होगे तो अब हम इसमें ऐसे करें total objects n-r plus 1 है तो उसका factorial by देखो r-1 distinct groups है नहीं स्वरी आइडेंट आइडेंटिकल पार्टिशन से बाया माइनस वन फेक्टोरियल और एडेंटिकल अब्जेक्स है तो बाय एन फेक्टोरियल और इसको हम लिख सकते हैं n plus r-1 c r-1 तो हम इसको यू रिख सकते हैं t1 plus t2 plus t3 plus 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 up to tr call to n तो इसमें जो t1, t2, t3 sub to tr के जो number of integral solutions त्यान से सुनना number of possible values of all t1 से tr जिसके लिए n हो जाए तो उसके जितने number of solutions होगे वो इतने ही होगे n plus r-1 c r-1 क्यानि कि इसके number of solutions number of integral solutions जो होगे वो n plus r-1 c r-1 होगे और यह formula को remember कर दो इस पे बड़े सवाल बनते हैं कि हमें हो क्या है डिराइव करने का time विश्ट हो जाता है तो बस n-1 n plus r-1 c r-1 तो यह है number of integral solutions for t1 t2 से tr तक greater than equal to 0 क्योंकि इसमें objects ग्रूप्स empty हो सकते हैं यानि कि t1 या फिटी तो कोई भी empty हो सकता है तो number of ways यह आगे बहुत important है इसका derivation भी important है कि कुछ सवाल में जब twist आएगे तो formula apply नहीं होगा derivation से हम निकालेंगे तो यह बहुत बढ़िया concept है तो अब हम कुछ कुछ चोटे सवाल कर लेते हैं सवाल यह है कि x1 प्लस x2 प्लस x3 प्लस x4 प्लस xy बराबर 10 है इच x i greater than equal to 0 है तो find number of integral number of solutions integral solutions x i belong to integer तो number of integral solutions निकालने है find number of integral solutions तो अब हमें देखो x1 प्लस x2 x3 प्लस x4 प्लस x5 10 है यानि कि number of groups कितने है 5 देखो 5 equal to r आर के वली 5 होगे number of objects कितने है 10 10 equal to 10 तो number of ways क्या हुए n प्लस r minus 1 c r minus 1 और इसको में लिख सकते है 10 plus 5 minus 1 c 5 minus 1 और यह 14 c 4 और यह हमारा answer हुआ तो इसमें बहुत आपको मज़ा आया होगा अगर आपको मज़ा आया है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो